नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 48 वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये अपने आप बिजनेस चलाते हैं, पेट्रोल पंप वगैरह का इनका व्यापार है। आगे की जिंदगी के विषय में ये जानना चाहते हैं कि आगे की जिंदगी इनकी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है। पैसा कमाते हैं, बहुत कमाते हैं, लेकिन बचने में थोड़ी समस्याएं होती हैं। तो उस विषय पर भी इनको जानना है आखिर इनका पैसा बचता क्यों नहीं है। कुछ कुछ खर्चे लगे रहते हैं, इनकम को लेकर कोई समस्याएं नहीं है, लेकिन बचाव को लेकर समस्याएं हैं। तो ऐसे बहुत से व्यापारी होंगे जिनके जिंदगी पर इस प्रकार की समस्याएं होंगी, वो बहुत कमाते होंगे, लेकिन जब अकाउंट में रखने की बात आएगी, जब बचाने की बात आएगी, तो पैसे उनके पास बिल्कुल भी सेव नहीं होते होंगे। तो आखिर अपने हाथ को देख के ये आप कैसे समझ सकते हैं? तो इस केस में क्या होता है ना कि आपकी धन रेखा खराब नहीं होती, आपकी बुद्ध रेखा खराब होती है। समझना मेरी बात, जब भी आपके पास पैसे आने की दिक्कत नहीं होती, पैसे रुकने की दिक्कत होती है, तो भाग्य रेखा तो धन को देता है, धन रेखा तो धन को देता है, लेकिन बुद्ध रेखा पैसे को रोकता है। या दूसरा इसका पहलू आप समझने का कोशिश करेंगे तो ज्यादा पैसा आता है। मतलब आपके खर्चे अगर 10 लाख रुपए हैं तो आपके पास 50 लाख रुपए आएगा। कहने का अर्थ है कि अगर आप मंथ का 10 लाख रुपए खर्च करते हैं तो आप मंथ का 50 कमा पाएंगे, और बुद्ध रेखा ना होने के बाद उस प्रकार से बल्क में पैसे नहीं आएंगे जो कि बचेगा नहीं। खर्चा तो उतना ही होता है लोगों का जितना खर्चा होना चाहिए। या दूसरा मतलब यह है कि आपके खर्चे कभी-कभी फालतू भी आ जाते हैं लाइफ में, जिस कर, जिस खर्चे का कोई अर्थ नहीं बनता, तो वो खर्चे से ये निवृत्त कर देता है आपको। तो बात दोनों एक ही है, पैसे बचने से ही मतलब है। तो आज की वीडियो उन सभी लोगों के लिए महत्वपूर्ण है जो अपनी जिंदगी पर खास करके इस समस्या से परेशान है और जानना चाहते हैं आखिर इसका निवारण क्या हो सकता है, इस चीज का उपाय क्या हो सकता है। तो आज की वीडियो इसी बात को मैं पहले समझाऊंगा कि आखिर ये समस्या आती कैसी है और अगर आती है तो उसके लिए करना क्या चाहिए। दूसरा, इनके अभी चलिए पॉजिटिव चीज को हम देख लेते हैं, आखिर इनके हाथ पर पॉजिटिविटी क्या क्या है, इनके पॉजिटिव चीजों में क्या क्या मुझे नजर आ रहा है और क्या क्या चीजें समझ में आ रही हैं। तो अगर मैं पॉजिटिव चीज की बात कर लूं तो एक से अधिक सूर्य रेखा है। तो जब भी किसी व्यक्ति के हाथ पर एक से अधिक सूर्य रेखा होती है फिर तो दिक्कत ही नहीं है, फिर तो ज्यादा बड़े गुणी होते हैं, बड़े टैलेंटेड होते हैं। अब सूर्य रेखा अगर मैं दिखा दूं तो ये एक सूर्य रेखा यहां पर, तो बहुत टैलेंटेड व्यक्ति हैं आप, लेकिन सूर्य रेखा इनके हृदय रेखा तो एकदम विजिबल है, हृदय रेखा से ऊपर हल्की हल्की चल रही है जो कि कम विजिबल है।
ये भी एक सूर्य रेखा है जो कि बहुत जबरदस्त सूर्य रेखा मानी जाती है, और यहां से भी एक सूर्य रेखा आपके हथेली पर अवस्थित है, ये वाली। तो तीन तीन सूर्य रेखाएं हथेली पर अवस्थित है। तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति मल्टी टैलेंटेड है, जबरदस्त गुणी है। सूर्य रेखा मान सम्मान की रेखा होती है, सूर्य रेखा गुण की रेखा होती है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर एक सूर्य रेखा भी होती है तो एक सोर्स ऑफ इनकम को दर्शाता है, एक जॉब को दर्शाता है। और आपकी नौकरी तभी होगी जब आप पढ़े लिखे होंगे, जब आप टैलेंटेड होंगे। तो यहां पर से अगर एक से ज़्यादा सूर्य रेखा होती है तो जातक बड़े गुणी होते हैं, कम मेहनत में ज़्यादा सफलता को प्राप्त करते हैं, क्योंकि ये इनको सिर्फ दिखने में लगता है कि कम मेहनत कर रहे हैं, स्मार्ट वर्क ज़्यादा हो जाता है। अब इसको मैं एक एग्जाम्पल में आपको समझाता हूँ। मैं प्रायः वीडियोस में कहता हूँ कि अगर आपके हाथ पर एक सूर्य रेखा से ज़्यादा सूर्य रेखा अवस्थित है, खड़ी है, सीधी है, तो आप कम मेहनत में ज़्यादा सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। अब इसको अगर आप लॉजिकल सेंस में समझना चाहेंगे, कोई रटने वाली बात नहीं है कि अगर आपके दिमाग में पावर है, अगर आपका माइंड तेज है, तो आपको ज़्यादा शारीरिक श्रम नहीं करना पड़ेगा। शारीरिक श्रम ही लोगों का दिखता है, दिमाग का तेजी लोगों का नहीं दिखता, वो विजिबल नहीं होता। लेकिन इसका ये बिल्कुल अर्थ नहीं है कि वो व्यक्ति मेहनत नहीं कर रहे हैं, बस अपने माइंड से मेहनत कर रहे हैं, स्मार्ट वर्क कर रहे हैं, उनको ज़्यादा पैसा कमाई हो रहा है। तो सूर्य रेखा जिस भी व्यक्ति के हाथ पर एक से अधिक होती है तो मैक्सिमम बड़े बड़े लोगों के हाथ पर होता है, ias के हाथ पर होता है, ips के हाथ पर होता है, बड़े कॉन्ट्रैक्टर के हाथ पर होता है, बड़े व्यापारी के हाथ पर होता है, क्योंकि उनका मेहनत दिमाग से भी होता है, सिर्फ शारीरिक श्रम नहीं होता है। तो इसलिए ये कहा जाता है कि एक से ज़्यादा सूर्य रेखा होगी तो कम मेहनत में, दिखने वाली कम मेहनत में आप ज़्यादा जल्दी सफलता को प्राप्त कर सकते हैं। अब कोई व्यक्ति बैठे बैठे अपने दिमाग के दम पर सॉफ्टवेयर डेवलप कर दिया, करोड़ों में कमा रहा है, अरबों में कमा रहा है, पैसा का लिमिटेशन नहीं है, इतना जिंदगी पर पैसा आ रहा है, वो कैसे आता है? वो आपके माइंड के कैपेबिलिटी, माइंड के बल, माइंड के पावर पे आता है। तो सीधी सी बात है, इस सूर्य रेखा के अकॉर्डिंगली अगर किसी व्यक्ति के हाथ पर एक से अधिक सूर्य रेखा होती है तो ऐसे व्यक्ति के माइंड में पावर होता है, दिमाग बहुत तेज होता है। ये लोग अपने दिमाग की तेजी के दम पर खराब समय से भी ऐसे निकल जाते हैं जैसे लगता है कुछ हुआ ही ना हो। तो आप काफ़ी टैलेंटेड है, काफ़ी गुणी है, ज़बरदस्त सूर्य रेखा है। इसके उपरांत और क्या पॉजिटिविटी है, भाग्य रेखा शुरुआती दौर से बढ़िया चली है, एकदम सुई की तरह पतली है, पैसे बस खर्ची होते हैं ना, पैसे आने में दिक्कत नहीं है। जबरदस्त भाग्य रेखा एकदम बहुत बढ़िया, एकदम विजिबिलिटी के साथ है और क्या ही शानदार दिख रही है, एकदम लाजवाब। मैं फिर से दिखा दूं, एकदम सुई की तरह पतली है और छत्तीसवें वर्ष तक तो बहुत कमाल थी, इसके बाद भी बनी हुई है, लेकिन एक समय के बाद तो बहुत बेमिसाल है। मैं उसके इसको थोड़ा आगे चल के बताता हूँ। और ये सब भी आपके भाग्य रेखा के ब्रांचेस है जो कि अद्वितीय है। तो भाग्य रेखा हाथ पर हो तो फिर दिक्कत ही क्या है, फिर परेशानी ही क्या है। जातक की जिंदगी पर धन की आगमन बड़ी अच्छी होती है, पैसा जिंदगी पर आता ही रहता है। इसके उपरांत एक बहुत जबरदस्त मस्तिष्क रेखा, दिमाग के बहुत तेज व्यक्ति हैं आप, जबरदस्त तेज है आपका दिमाग। और हृदय रेखा भी काफी अच्छी है, मतलब जितनी मुख्य रेखाएं आपके हथेली पर है ना, ये बड़ी शानदार है।
जीवन रेखा ही मुझे बड़ी शानदार आपकी दिख रही है, एकदम बहुत विजिबल है, सुई की तरह पतली है। और इस जीवन रेखा में खासियत क्या है ना, राहु रेखा नहीं है। और जब किसी जीवन रेखा पर राहु रेखा ना हो, ऑब्स्टेकल की रेखा ना हो, तो लाइफ में प्रॉब्लम्स कम होती है। एक ज़बरदस्त स्क्वायर साइन, एक गजब का स्क्वायर साइन जुपिटर पर, तो कहीं ना कहीं आने वाले ज़िंदगी में सेटलमेंट को बताता है। इसके उपरांत इनके प्लानिटरी कंडीशंस बहुत शानदार है। शुक्र काफ़ी प्रबल है, आपका दोनों मंगल बहुत ज़बरदस्त है, चंद्रमा अच्छा है, सन मरकरी अच्छी है, मतलब लगभग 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 प्लैनेट्स, मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके बड़े अच्छे कंडीशंस में है। और अगर आपके प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में हो, आपके लाइंस अच्छे कंडीशंस में हो, तो जातक की ज़िंदगी पर धन की दिक्कत थोड़ी होती है, जातक की ज़िंदगी पर कंफर्ट की दिक्कत थोड़ी होती है। पैसा ज़िंदगी पर तो आता ही आता है, बल्क में आता है, बहुत ज़्यादा आता है। चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिविटी जो कि बेहद शानदार मुझे दिखी। अब मैं विचार करूंगा इनकी नेगेटिविटी पर। आखिर कोई तो नेगेटिविटी होगी जो जिंदगी पर पैसा आता है लेकिन बचता नहीं है। ये एक बड़ा कंसर्न है, लोगों के हथेली पर भी ये नेगेटिविटी हो सकती है। तो पहले थोड़ा कंसेप्ट से आप समझिए। आप करते हैं व्यापार, नो डाउट आपका व्यापार है, बड़ा व्यापार है या छोटा व्यापार, व्यापार व्यापार होता है। और व्यापार की रेखा जब आपके हाथ पर विजिबल ना हो तो ये एक बड़ी चिंताजनक बात हो जाती है। समझना मेरी बात। अगर मैं कोई कार्य कर रहा हूं और मुझे उस कार्य में कोई सम्मान मिलता हुआ नहीं दिख रहा, तो मैं वो कार्य को करके भी बहुत असंतुष्ट फील करूंगा। अब इनका व्यापार बड़ा है लेकिन पैसे बच ना बचने की शिकायत मतलब बुध रेखा में कुछ गड़बड़ी, और बुध रेखा होती है व्यापार की रेखा। अब इनकी बुध रेखा पर जब मैंने नजर डाला तो ये मुझे बहुत कम विजिबल दिखा। अगर मैंने ठीक से देखा तो ये मुझे दिख जरूर रहा है, भाग्य के धनी व्यक्ति, ये भी मुझे भाग्य रेखा दिखा रही है, लेकिन ये बुध रेखा विजिबल कम है। तो इसका अर्थ ये हो गया कि जातक व्यापार तो करते हैं, लेकिन वही वाली बात है कि असंतुष्टि वाली बात, बड़ा व्यापार होने के बाद भी थोड़ी असंतुष्टि है कि थोड़ा और बचना चाहिए था, थोड़ा और पैसे आने चाहिए थे या बचना चाहिए था, एक ही बात है। तो अब इनका कंसर्न हो सकता है, चलो ये तो एक नेगेटिव तर्ज पर ही मैं लेना चाहूंगा। अब इनका कंसर्न हो सकता है आखिर ये चीज़ विजिबल कैसे हो। एक बहुत बड़ी बात है कि ये चीज़ विजिबल कैसे हो, ये बड़ा बात होता है। तो विजिबिलिटी के लिए ज़रूरी है कि इसके नेगेटिव चीज़ को आप पकड़ें कि नेगेटिव चीज़ और क्या-क्या है हथेली पर, वो देखना बहुत ज़रूरी है। क्या पता उस नेगेटिविटी के वजह से प्रॉब्लम हो, क्योंकि पॉजिटिविटी के वजह से तो प्रॉब्लम होती नहीं है। अब फिर थोड़ा सा समझिए बेसिक्स बात को। अगर ये बुध रेखा विजिबल ना हो तो गर्भ, ये जरूरी नहीं है कि बुध का ही गड़बड़ी होगा जो बुध रेखा गड़बड़ है, ये हो सकता है जुपिटर में गड़बड़ी हो। और जब मैंने इनके जुपिटर को गौर से देखा तो मुझे गड़बड़ी फील जरूर हुआ, यहाँ से दबाव है और बहुत ज़्यादा विजिबल नहीं है।
बहुत ज़्यादा उभार लिए हुए कंडीशन में नहीं है। तो इसका अर्थ ये हुआ कि बृहस्पति क्या करता है, कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में दिक्कत करता है। आपका कार्य क्षेत्र है व्यापार, आप व्यापार करते हैं, आप व्यापारी हैं, आप व्यापारी वर्ग से ताल्लुकात रखते हैं। तो व्यापार को ना बढ़ा पाना, व्यापार में अगर पैसा बचेगा नहीं तो आप बढ़ा कैसे पाएंगे? तो ये हो सकता है बृहस्पति का साइड इफेक्ट हो, हो नहीं सकता, डेफिनेट है, और कुछ गड़बड़ तो है नहीं। तो बस इसके लिए जिस दिन आपने उपाय कर लिया बृहस्पति के लिए, ऐसे बृहस्पति के लिए कहा जाता है पुखराज रत्न बहुत सही होता है, और उसके उपरांत भी और भी बहुत प्रकार के उपाय होते हैं। तो इस जुपिटर के लिए अगर आपने उपाय कर लिया तो मे भी आपकी जिंदगी पर ना धन का फ्लो वो फिर बढ़ते रहे, धन की फ्लो बहुत जबरदस्त होते रहे, नो डाउट। और ये बुध रेखा भी विजिबल हो जाए तो नेगेटिव चीज के वजह से ही आपकी जिंदगी पर नेगेटिविटी होती है। आपके अच्छे साइन तभी फल नहीं दे पाते जब कोई नेगेटिविटी रहती है। अगर कोई नेगेटिविटी नहीं होगी तो आपके अच्छे साइन क्यों नहीं फल देंगे आपको, बहुत ही अच्छे से देंगे। तो ये नेगेटिविटी थी। अब दूसरी तरफ क्या होता है ना, कभी-कभी हथेली पर बहुत ज्यादा नेगेटिविटी हो जाती है, कुंडली देखने की आवश्यकता हो जाती है। इनके हाथ पर वैसा कुछ नहीं है, एक नेगेटिव था, फिर जीवन रेखा तो बड़ी शानदार दिख रही है, तो मतलब बस बृहस्पति के लिए अगर आपने उपाय कर लिया तो प्रॉब्लम नहीं होगी। हालांकि मैं आपको बताता कि सूर्य रेखा के लिए भी उपाय करो, लेकिन जिस आयु से आप गुजर रहे हैं, जिस एज से आप गुजर रहे हैं, उसमें यह सूर्य रेखा का आपको फल मिलना चाहिए। ये आपका सूर्य रेखा जातक है ना, ये 45 वर्षों के बाद ना जातक को अच्छा फल देता है। अब ये हृदय रेखा से ऊपर होती तो फिर आपके 35 वर्ष 28 वर्ष के बाद ही आपको फल मिल जाते हैं, लेकिन ये हृदय रेखा से नीचे नीचे करके बनी हुई है, तो इसके मूल रूप से जो फल आते हैं जिंदगी पर ना, ये 45 वर्ष की आयु के बाद से सही आते हैं। चलो जी, ये तो हो गई इनकी पॉजिटिव नेगेटिव। अभी इनके प्रश्न थे कि आगे की जिंदगी कैसी रहेगी, बाकी जो उपाय है वो तो मैं आपको देना ही है हमें। अब आपके जीवन रेखा से ना आगे की जिंदगी को मैं कवर किए देता हूं। तो ये इनकी कंप्लीट लाइफ लाइन है। यहां से दबाव है तो जातक के लाइफ में प्रॉब्लम, जातक के जिंदगी में प्रॉब्लम, एक ही बात है। उसके बाद कुछ प्रगति के योग थे, तो बचपन में स्ट्रगल तो आपका डेफिनेट रहा है। हालांकि काफी जल्दी आप इंडिपेंडेंट हो चुके हैं, महज 18 वर्ष की आयु से ऐसे व्यक्ति सोचने लगते हैं और करने का प्रयास करने लगते हैं। इसके उपरांत एक आपकी 24 में तरक्की थी, कोई कार स्टार्ट हुआ होगा, 24 से ठीक ठाक चला है, 24 से लेके ये मान के चल लो आपके 27 28 तक, 28 में 29 में ना कोई प्रॉब्लम दिखी थी मुझे। यहां पर से ये 22 की एज है, ये 24 की एज है, 28वें साल में कोई प्रॉब्लम दिखी थी, कुछ परिवर्तन लाइफ में आया होगा या कुछ समस्याएं आई होंगी। फिर एक लगभग 32 साल में तरक्की, 32 के बाद फिर एक 34 में, फिर एक 36 में, फिर तकरीबन एक आपके 40 में, 40 के बाद एक लगभग लगभग 46 में, 46 के बाद लाइफ लाइन बड़ी स्मूथ है। एक तरक्की के योग आपके बने हुए ये लगभग पचास, ये बावन साल के आसपास है। उसके बाद भी लाइफ लाइन स्मूथ है, लगभग 55 से लेके लगभग 60 ईयर्स तक आपकी लाइफ लाइन पे ट्रायंगल है, जो कि आपके धन लाभ को बताता है। और आगे के जीवन रेखा बड़ी अच्छी आयु दीर्घायु ही बताया जा रहा है यहां पर से।
तो मुझे कोई विशेषतम दिक्कत नहीं दिख रहा आपके लाइफ लाइन पर। हालांकि लाइफ लाइन पर कोई राहु रेखा नहीं है, कोई समस्याएं नहीं है, लाइफ में ऑब्स्टेकल नहीं है। अब आपके पैसे ना बच रहे हैं तो उसकी जो, जो भी दिक्कतें थी, डायग्नोसिस का प्रक्रिया था, वो तो मैंने कर लिया, बता दिया। जीवन रेखा से मूलभूत कोई समस्याएं नहीं है, जीवन रेखा को लेकर कोई विशेषतम दिक्कत नहीं है। तो ये एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी है कि लाइफ लाइन आपकी बड़ी स्मूथ है, बड़ी खतरनाक है। तो ये तो होगी इनकी पॉजिटिव, नेगेटिव और इनका मूलभूत प्रश्न है। अभी इनके हथेली का हम जन अध्ययन करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। तो ये आ गया इनका स्क्वायर स्पाम। मध्य में इसका सफलता को पाते प्लैनेट्स लगभग चौड़ाई ली हुई है, तो जातक बड़े जिद्दी प्रवृत्ति के होते हैं। लाइफ में जो चीज करने की इच्छा होती है उसको तो बेशक ये लोग करते हैं। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता होती है तो धन कहीं ना कहीं से इनके पास आ ही जाता है। देखो जबरदस्त आपका थंब है, स्ट्रांग व्यक्ति तो इच्छा शक्ति बड़ी अच्छी है। दो लाइन्स अपने लाइफ में जो भी रहेंगे अपने दम पर रहेंगे। विशेषतम दिक्कत के योग को तो ये नहीं बता रहा। डिजायर्स के बड़े अच्छे योग है, व्यक्ति काफी महात्माकांक्षी। कुछ ट्रायंगल्स है तो ये नेगेटिविटी को दूर कर रही है। जबरदस्त थंब है तो व्यक्तित्व जो होता है ना बड़ा शानदार होता है। ना तो गलत करेंगे ना गलत बात करेंगे, एकदम ईमानदार प्रवृत्ति के, जो बात मुख से निकलेगा उसको करेंगे। जबरदस्त थंब है। समझदारी के लोग काफी अच्छी, व्यक्ति बहुत ज्यादा समझदार है, समझदारी को लेकर कोई समस्या है नहीं। फिंगर पर खड़ी रेखा अवस्थित है जो इंडिकेट कर रही है ऐसे व्यक्ति दिल के भी बड़े अच्छे हैं, दिल के भी बड़े अच्छे, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। ये छोटी बड़ी इंसान काफी हिम्मत टिंड कर अच्छी धार्मिक आस्था है। सैटर्न फिंगर लंबी है तो काफी मेहनती है आप। सूर्य फिंगर आपकी हिम्मत को तो बता ही रहा है। बुध फिंगर फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज बहुत प्रबल। ऐसे जातकों की ना वाक पटुता जो होती है ना ये बड़ी अच्छी होती है। फिंगर लंबे करना, अच्छी क्रिएटिविटी, अच्छा स्ट्रेंथ, इस चीज का परिचय तो ये करा ही रही है, इसमें भी बिल्कुल संदेह वाली बात नहीं है। इसके उपरांत यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति के लाइफ में थोड़े से स्ट्रगल रहते ही, वही कार्य क्षेत्र को बढ़ाने में थोड़ी प्रॉब्लम्स। जुपिटर अगर थोड़ा भी दबाव में लिए हुए कंडीशन में रहे तो ये आ गई इनके स्क्वायर, तो ये इंडिकेट कर रही है कि ऐसे व्यक्ति डेफिनेटली बत्तीस वर्ष के बाद एक सही जिंदगी जीते, लेकिन अगर बृहस्पति का सही उपाय कर लें तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये आपकी लाइन से जो ये परोपकारी लेखा होती है, ज़्यादातर परोपकारी होते हैं, दूसरे के लिए करना चाहते हैं और हमेशा परिवार के साथ अच्छी बॉन्डिंग को बना के चलते हैं, लोगों के प्रति अच्छी भावना रहती है। माइंड रेखा बड़ी ज़बरदस्त है, दिमाग तो बहुत तेज़ है आपका। हृदय रेखा भी काफ़ी शानदार है, नॉर्मल भावों के आगे हृदय रेखा भी बड़ी अच्छी है। और ये देखो विष्णु योग का फॉर्मेशन रूटीन को फॉलो करने वाले हैं आप। बैलेंस काफ़ी अच्छा, दिल दिमाग से बहुत तंदुरुस्त है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा मेहनती है। ज़बरदस्त भाग्य रेखा जिंदगी का लास्ट तक, तो भाग्य का पूरा साथ, पूरा विकास इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। सूर्य रेखा एक से ज़्यादा है तो सूर्य रेखा तो आपको टैलेंटेड बता ही रही है, जातक बहुत गुणी है और आगे इस सूर्य रेखा का आपको बेनिफिट मिल भी रहा है जिंदगी पर, आगे मिलेगा भी। ये भी एक सूर्य रेखा के ही ब्रांचेस हैं, तो ये इंडिकेट कर रही है कि जातक बहुत गुणी है, बहुत टैलेंटेड है। सन मरकरी अच्छी बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं, स्ट्रांग लाइन से इंसान बहुत तेज है। बिजनेस करने के लिए ना इंसान का दिमाग तेज होना चाहिए और वो दिमाग तेज आपके तले मुझे बेशक बता रही है, बहुत तेज दिमाग है आपका।
दोनों मंगल बहुत जबरदस्त है, हाईली एनर्जेटिक है आप। एनर्जी, पराक्रम, समर्पण, डेडिकेशन, इस चीज में किसी प्रकार का संदेह नहीं है, किसी प्रकार की समस्या नहीं है। दोनों मंगल बहुत जबरदस्त है, हाईली एनर्जेटिक आप है। बाकी चंद्रमा बढ़िया है, पैसे के फ्लो बनी रहेगी, ये सब लाइंस है। तो ये विशेषतम यात्राओं को बताती है और चंद्रमा धन की आगमन को बड़ी अच्छी बताती है। जातक की जिंदगी में ना धन की आगमन बड़ी अच्छी रहती है, पैसे आते बहुत ज्यादा है, बस वही खर्च वाली स्थिति को रुक जाए तो फिर दिक्कत ही नहीं है। भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छी रही है, फैशनुमा आकृति के साथ आकस्मिक धन लाभ कराता है और ये जातक को बिजनेस की एबिलिटी भी प्रदान करता है। आगे भाग्य रेखा भी बड़ी शानदार है। छत्तीस से अड़तीस के बीच थोड़ी गड़बड़ थी, अड़तीस के बाद तो भाग्य रेखा बड़ी शानदार है, पचपन में तक तो कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जबरदस्त भाग्य रेखा। पचपन के बाद भी अच्छा ही दिख रहा है मुझे, कोई दिक्कत नहीं है। हल्की सी थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है उस समय तक भाग्य रेखा ही बन जाए, अभी फिलहाल तो मुझे कोई दिक्कत नहीं दिख रहा। यहाँ पर से देख लो, ये विजिबल कम है, ये एक दिक्कत है, इसके लिए वर्क करना है, उपाय मैं दे दूंगा आपको। ये भी कम विजिबल है तो इसका अर्थ, इसका फल नहीं आएगा। जीवन रेखा अच्छी, आयु दीर्घायु है, ये कुछ मंगल रेखा के ब्रांच है जो कि बहुत सटीक नहीं है। लग्जरी सुख के प्रॉपर लाइन से वो तो मिलेगा। मनी मैनेजमेंट बढ़िया है, शादी के बाद भाग्योदय होती है, वाइफ काफी भाग्यशाली होती है इनके लिए। शुक्र बढ़िया, जिंदगी अच्छी ही बीतती है, पारिवारिक जिंदगी ठीक चलती है। कुछ टेंशन के लाइन जरूर है, इंसान को थोड़ा टेंशन लेने की प्रॉब्लम है, लेकिन चूंकि मंगल बढ़िया है तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ज़्यादा चिंता बस नाम का लेते हैं, ज़्यादा टेंशन वेंशन नहीं लेते, बस अपने काम पर ध्यान देते हैं। हाँ, तो स्ट्रेस हो जाया करता है, सोचने की थोड़ी प्रॉब्लम जरूर है, बाद बाकी तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप व्यक्तिगत रूप से मेरे साथ तरीका दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।